वॉल मिक्सचर भी कोई लगाने का चीज़ है, जब लाया हूँ तो ज़रूर आप लोगों को कुछ अलग दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर ये देख लीजिए, ये जो वॉल मिक्सचर है हेवी है। एक चीज़ जानकर रखिएगा, वॉल मिक्सचर जो है अपडेट होता रहता है। ये वॉल मिक्सचर काफ़ी हेवी है, लेकिन आपको एक चीज़ दिखाऊं, ये है 20 साल पुराना बाथरूम। अब इसका जो आपको मेजरमेंट दिखाऊंगा ना, यहाँ ध्यान से देखिए, सेंटर टू सेंटर जो है सिर्फ साढ़े पाँच इंच है, उससे भी कम है समझ लीजिए। तो यहाँ पर आप मेजरमेंट में वॉल मिक्सचर लगाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। ये है कंपनी का लेग्स जो हम लगा रहे हैं। तो इसे लगाने के बाद आपको दिखाते हैं, यहाँ देख लीजिए इसका सेंटर टू सेंटर सिर्फ साढ़े छः इंच हो रहा है या फिर उससे हल्का सा कम हो रहा है। और आपको वॉल मिक्सचर दिखाता हूँ, इसका जो सेंटर टू सेंटर है वो है जाकर सात इंच। अब आप आइडिया लगाइए जो यहाँ लगेगा कैसे, क्योंकि बहुत मुश्किल है लगाना। आइडिया लगाइए, उसके बाद वीडियो देखिए। तो यहाँ ये बिल्कुल लगने वाला नहीं है। तो ये है ट्विस्ट, और एक ट्विस्ट बताऊंगा। तो इसे हम खोल लेते हैं। अगर ऐसा प्रॉब्लम आपका भी होता है तो सीधा आपको दुकान जाना पड़ेगा। जैसे कि मैं यहाँ एल बैंड दो लिया हूँ ना, तो इस तरीके से आपको ले लेना है। यहाँ देख लीजिए कंपनी का दो है और अपना बाज़ार से दो लेके आए हूँ। लेकिन यहाँ एक प्रॉब्लम है, ये फ्लांज देख रहे हो, चलिए दीवार में लगाकर दिखाता हूँ। ये यहाँ लगाया, अब फ्लांज जो है ये दीवार में चिपक के नहीं बैठेगा, क्योंकि ये फ्लांज इसका नहीं लगेगा। तो यहाँ फिर से आप क्या करेंगे, यहाँ फिर से आपको सोचना पड़ेगा। तो चलिए मैं हूँ, ये जो है सीपी फ्लांज है, ये सीपी फ्लांज आप ले सकते हो नॉर्मली जो नल का है, इसे आप लगाइए और टाइट कर दीजिए। एडजस्ट करना है, टाइट करना है, कंप्लीट हो जाएगा। ये फ्लांज लगेगा नहीं। लेकिन ठहरिए, और भी आपको कुछ जानकारी देना बाकी है, थोड़ा देखिएगा। तो मैं इस सब पूरा एडजस्ट कर लिया हूँ, जो नॉर्मली चीज़ है आप लोगों को ऑलरेडी पता है, तो वो मैं बता नहीं रहा हूँ। अब जो मैं दिखा रहा हूँ वो चीज़ आप देखिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किए हो और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किए हो तो सर कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारा ऐसा वीडियो आ चुका है और भी लाते रहूँगा। तो हम टेबलम टेप पूरा कंप्लीट लगा रहे हैं और एक्सटेंशन निपल जहाँ लगेगा, यहाँ एक चीज़ बताऊँगा, आपका लेग जो है उतना आपको निकाल के रखना चाहिए जो वॉल मिक्सचर लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम दोनों में टाइट कर रहे हैं। एक चीज़ है, अगर ऐसा एसएस का आपका आता है तो यहाँ पर आप कपड़े देकर टाइट करिएगा। क्यों? अगर आप डायरेक्टली टाइट करते हो तो वहाँ पर स्क्रैच हो जाएगा। और एक चीज़ है, पोपट पाना गलती से भी यहाँ पर यूज मत करिए। अगर स्क्रू पाना होता है जिसमें मैं टाइट कर रहा हूँ उसमें करिएगा, काफ़ी मतलब स्क्रैच होने का चांसेस बहुत कम है। आप नॉर्मल कपड़े से भी टाइट कर सकते हो स्क्रू पाना से, ओके। अब इसे यहाँ पर आप देख लीजिए, पहले हम इसे नीचे रखते हैं, लेकिन यहाँ का खूबसूरती आप देखिएगा, नीचे रखा, सेंटर देखा। अब मैं वॉल मिक्सचर लगाकर एक चीज़ पहले चेक करूँगा, ये मेरा परफेक्ट है कि नहीं, वो तो हो गया, लेकिन और भी एक चीज़ है, वॉल मिक्सचर लगा लिया।
अब शावर का बैंड पाइप जो लगाऊँगा वो आप देखिए, यहाँ भी क्या परेशानी है और इसका मेजरमेंट आप कैसे लेते हो वो देखिएगा। ओके, तो यहाँ पर वॉल मिक्सचर लग गया। अब शावर का बैंड पाइप लगाने के लिए उसका भी नोजल लगाना पड़ेगा, लेकिन यहाँ भी एक चीज़ आप देखिए, इसका हम पूरा एडजस्ट करके टेबल टेप लगा रहे हैं। और इसका और एक चीज़ दिखाएंगे, यहाँ आप ध्यान दीजिए, मैं सीपी फ्लांच नहीं दिया हूँ जो नल में दिया जाता है। क्यों नहीं दिया ये आप खुद आइडिया लगाइए मेरा बोलने से पहले। तो चलिए लगाते हैं फिर बताते हैं। इसे हम टाइट देते हैं और तब तक आप खुद आइडिया लगाने की कोशिश करिए ये क्यों यहाँ पर मैं सीपी फ्लांच नहीं दिया जैसे नीचे दिया था। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो चलिए हम बताते हैं। इसे टाइट हो जाने दीजिए, तब तक थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए। बस वो सीपी फ्लांज इसलिए नहीं लगाया नीचे वाला क्योंकि ये वाला अगर यहाँ लगाऊंगा तो वो जो नट है ना वो बाहर दिखेगा और गंदा दिखेगा, तो इसलिए ये लगा रहा हूँ ताकि वो नट जो है, नट जैसा जिसमें सलाई पाना पकड़ाया था वो ख़राब ना दिखे। अब जो है हम बैंड पाइप लगाएंगे, बट बैंड पाइप तो लगाएंगे, यहाँ पहले आपको चेक करना है। ये अभी कंफर्म चेक हो रहा है। ओके, अब यहाँ पर देख लीजिए मैं बैंड पाइप टाइट किया। टाइट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि बैंड पाइप कितना कटिंग करना पड़ेगा वो तो दूर की बात है, यहाँ छोटा हो गया। जब छोटा हो गया तो क्या करेंगे, मिक्सचर को ऊपर की साइड करेंगे। और यहाँ पर एक खूबसूरत चीज़ आप लोगों को पता चलेगा, मैं यहाँ पर आप लोगों को सजेस्ट करूँगा, ये पहले लेवल करना है आपको। परफेक्ट लेवल कर लेने के बाद आपको वॉल मिक्सचर लगाना है। ये अगर लेवल नहीं करते हो तो वॉल मिक्सचर आपका हल्का सा टेढ़ा दिख जाएगा। और यहाँ आपको सात इंच आपका सेंटर होना चाहिए, जैसे कि साइड से आप सात इंच लोगे तो चलेगा, जैसे कि मैं साइड टू साइड सात इंच लिया क्योंकि वॉल मिक्सचर में मेरा सात इंच था। अब हम लगाते हैं वॉल मिक्सचर, और यही चीज़ आप लोगों को सजेस्ट करूँगा, जो शावर का बेंड पाइप है ना दोस्तों, जितना छोटा होगा ना वो मुझे आज पता चला, इसलिए क्योंकि यहाँ छोटा लगाया हूँ। और आपको पता होगा हमारे चैनल में जो है वॉल मिक्सचर का वीडियो बहुत कम है, मतलब है नहीं समझ लीजिए, क्योंकि वॉल मिक्सचर बहुत कम लगता है यहाँ पर, इसलिए है नहीं। तो ये जो छोटा रखेंगे ना उतना खूबसूरत ज़्यादा दिखेगा। आप देखिए, अब इसका मेजरमेंट किस तरीके से करेंगे, हम लोग इस तरीके इस तरीके से करते हैं, बट इसे उल्टा इस तरीके से रखिए और यहाँ टाइट कर दीजिए। ओके, आप टाइट करने के बाद सिंपल सा है, आप होल का नीचे जितना भी आप जाएगा उस तरीके से पकड़ लीजिएगा टेप, बस जगा देना है स्ट्रेट। तो बेंड पाइप है आपका, जितना एम एम हो रहा है, और उसे आपको क्या करना है, कटिंग कर लेना है। लेकिन कटिंग किस तरीके से करना है, यहाँ जितना एम एम हुआ उसके बाद जो है यहाँ नीचे स्ट्रेट कोई दीवार में इस तरीके से रखना है। अब जैसे कि मेरा नब्बे एम एम हुआ था तो नब्बे में इस तरीके से पकड़ा और इसे हम आप क्या करेंगे, कटिंग कर लेंगे।
चलिए आप करते हैं चेक, यहाँ पर चेक कर लीजिए, परफेक्ट है। अभी से हम फिटिंग कर देते हैं और देखिए कितना खूबसूरत दिखेगा। और एक चीज़ आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों, यहाँ पर मतलब ये जो है ना वॉल मिक्सचर तो मैं यहाँ वाइसर ट्वाइसर दे के लगा रहा हूँ, लेकिन इसका दूसरा एक वीडियो आएगा। हम में से बहुत लोग वॉल मिक्सचर ज़रूर रिपेयरिंग करते हैं या फिर स्पेंडल ज़रूर चेंज करते हैं, लेकिन उसका एक ट्रिक जो है बहुत लोगों को पता नहीं है, जो वॉल मिक्सचर का ऑपरेटिंग सिस्टम किस तरीके से चेंज होगा, मतलब चेंज कैसे करना है। तो ये जो है मैं बहुत जल्द वीडियो लाऊंगा, इसलिए मैं नहीं ला पाता क्योंकि ये जो है काफ़ी दिन से मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, मुझे वॉल मिक्सचर का काम मिलता नहीं है, ना उसका मेंटेनेंस मिलता है, इसलिए आप लोगों के पास ला नहीं पाया वो वीडियो। यहाँ वॉल मिक्सचर आया है तो इसके ज़रिए से आप लोगों को कुछ ट्रिक दिखाकर बता दूंगा, ताकि आप लोग कभी भी इस तरीके से काम करोगे ना तो वो चीज़ जो है आप बहुत यूनिक चीज़ जान पाएंगे। हम में से बहुत लोगों को वो ट्रिक पता नहीं है। तो आप देख लीजिए ये वॉल मिक्सचर जितना छोटा बेंट पाइप लगा है तो कितना अच्छा लग रहा है। और दोस्तों कोई भी वॉल मिक्सचर जो है ना ज़बरदस्ती टाइट मत करिएगा, मतलब अगर आपका पॉइंट हल्का सा आड़ा टेढ़ा है और वॉल मिक्सचर लग नहीं रहा है तो ब्रास एल्बो को ढीला करके एडजस्ट करिए, फिर लगाइए। वॉल मिक्सचर ज़बरदस्ती लगाएंगे तो वहाँ पर जो है कुछ दिन बाद क्रैक होने का चांसेस रहता है। तो आप जो चलिए पानी चेक करते हैं और वीडियो को लाइक करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जल्द से जल्द शेयर करिए, क्योंकि वॉल मिक्सचर का वीडियो एक ही है। तो आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और मिलियन में व्यूज़ जाना चाहिए, कम से कम तो 10-15 मिलियन व्यूज़ हो जाना चाहिए। दस हज़ार व्यूज़ होएगी नहीं पता नहीं, बाकी आप लोगों के ऊपर है। आप लोग अगर वीडियो को लाइक करते हो शेयर करते हो तो ज़रूर होएगा। फिर मिलने की कोशिश करूँगा आप लोगों के साथ, आप लोगों के पास किसी दूसरे।